Everyone, I am possible class में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं सिक्स स्टैंडर्ड की ज्योग्राफी का लेसन नंबर थ्री, पृथ्वी की गतियाँ। तो जैसे कि आप जानते ही होंगे क्योंकि चैप्टर जो है बहुत इजी चैप्टर है और हम स्टार्टिंग से मतलब थर्ड फोर्थ क्लास से ही पढ़ते आ रहे हैं कि जो पृथ्वी की गतियाँ हैं वो कितने प्रकार की हैं, कितने टाइप्स की होती है, है ना। तो ये बहुत ईजी चैप्टर है, तो ध्यान दीजिएगा और बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट भी है। ओके, तो पृथ्वी की जो गति होती है वो दो प्रकार की होती है, ठीक है। एक जो है वो है घूर्णन, जिसको बोलते हैं घूमना, और सेकंड होती है परिक्रमण, ठीक है। तो घूर्णन एवं परिक्रमण, ठीक है, पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूमना घूर्णन कहलाता है। मतलब जो पृथ्वी होती है वो अपने ही प्लेस पे गोल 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 घूमती रहती है, उसको हम लोग क्या कहते हैं, घूर्णन कहते हैं, या फिर इंग्लिश में अगर हम बात करें तो इसको कहते हैं रोटेशन, ठीक है। और सूर्य का चारों तरफ चक्कर लगाना क्या कहलाता है, सूर्य का चारों तरफ चक्कर लगाना कहलाता है परिक्रमण। ये ऐसा क्यों हो जा रहा है, ठीक है। तो सूर्य के चारों ओर एक स्थिर कक्ष में पृथ्वी की गति को परिक्रमण कहते हैं, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल हम यहाँ पे सूर्य बना लेते हैं और इसके बाद यहाँ पे हम अर्थ बना लेते हैं, ठीक है। ये है इसका ऑर्बिट, ठीक है। अब यहाँ पे जो हमारा अर्थ है वो क्या करेगा, सन का पूरा कभी यहाँ कभी यहाँ कभी यहाँ, ये पूरे टाइम सन का ऐसा राउंड लगाता रहता है, इसको हम बोलते हैं परिक्रमण, ठीक है। पृथ्वी का जो अक्ष एक काल्पनिक रेखा है, ठीक है। ये जो अक्ष होता है ना पृथ्वी का, इसको क्या बोलते हैं, एक्सिस। और पृथ्वी जो है अपने अक्ष पर ही घूमती है, जो इसके कक्षीय सतह से 66.5 डिग्री का कोण बनाती है। तो अगर हम इसका ये हो गया इसका अक्ष, और यहाँ से बात करें तो यहाँ पे कितने का कोण बनाती है, 66.5 डिग्री का कोण बनाती है, क्योंकि हमारा जो पृथ्वी है ये 23.5 डिग्री झुका हुआ है, ठीक है। तो ये वाले कोण को हम क्या बोलते हैं, 90 डिग्री बोलते हैं, है ना। पढ़ाई होगा आपने, बट हमारा अर्थ जो है एकदम सीधा नहीं है ना, ऐसा झुका है 23.5 डिग्री पे, तो ये जो कोण होता है वो 66.5 डिग्री का होगा, ठीक है। तो वह समतल जो कक्ष के द्वारा बनाया जाता है उसे ही कक्षीय समतल कहते हैं। तो जो 66.5 डिग्री का जो कोण बन रहा है यहाँ पे, जैसे कि आप देख सकते हो, तो ये जो होता है ये हमारा एक्चुअल 90 डिग्री का होगा, राइट। पर हमारा अर्थ झुका हुआ है तो यहाँ से लेकर और यहाँ तक का जो होता है वो कितना होगा, Sixty six and half degree. इसी को हम क्या बोलते हैं, कक्षीय समतल कहते हैं, ठीक है। पृथ्वी जो है ना वो सूर्य से प्रकाश प्राप्त करता है, जैसे कि हम लोग जानते ही हैं। और पृथ्वी का जो आकार है वो गोले का समान है, इसलिए एक समय में सिर्फ इसके आधे भाग पर ही सूर्य की रोशनी प्राप्त होती है। ये भी हमें पता है कि एक टाइम पे एक ही प्लेस पे सूरज की रोशनी पहुंचती है, क्योंकि हमारा अर्थ बहुत ज़्यादा बड़ा है और गोल होने की वजह से, मीन्स गोल नहीं है वो एक जियोइड शेप बोलते हैं, ना ही गोल ना ही चपटा ना ही रेक्टेंगल ना ही स्क्वायर, तो ऐसे शेप को बोलते हैं जियोइड शेप, ठीक है। हिंदी में क्या बोलते हैं आप मुझे कमेंट सेक्शन में करके बताना, शायद से दीर्घवृत्ताकार बोलते हैं, आई थिंक सो, ठीक है। तो फॉर एग्जांपल हमने अर्थ बना लिया, अब हम बनाते हैं सन, ठीक है। सन बनाते हैं तो ये हमारा सन बन गया, हम्म, सब मिट भी गया, तो हमारा सन बन गया, ठीक है। इसके बाद हम अर्थ बना लेते हैं, अर्थ छोटा होना चाहिए, ये हमारा अर्थ बन गया, ठीक है। तो एक टाइम पे समझ लो सन की रोशनी पड़ रही है यहाँ पर, सन की, अब सन की रोशनी यहाँ पे गिर रही है, ठीक है। तो आधे पार्ट पे ही, जितने पार्ट पे ही गिरेगी उतने पार्ट पे डे रहेगा, जितने एरिया में सन की लाइट नहीं पहुँच पा रही है वहाँ पर नाइट रहेगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। तो सूर्य की जो रोशनी है वो आधे भाग पर ही पड़ती है, ठीक है। सूर्य की ओर वाले भाग में दिन होता है, जबकि दूसरा भाग जो होता है जो सूर्य से दूर होता है वहाँ पे क्या होती है, रात होती है। ग्लोब पर वह वृत्त जो दिन तथा रात को विभाजित करता है उसे हम लोग प्रदीप्ति वृत्त कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं, प्रदीप्ति वृत्त, मतलब कि एक नेचुरल लाइन बन जाती है। समझ लीजिए कि सन की लाइट सिर्फ इतनी दूर पे ही पड़ रही है, इतने दूर पे नहीं पड़ रही है, ठीक है। तो ये जो लाइन होगा, यहाँ पे एक लाइन बन जाएगी, एक इमेजिनरी लाइन होती है, तो ये क्या हो जाएगा, प्रदीप्ति वृत्त हो जाएगा, जो ब्लैक एंड मतलब कि डे और नाइट को डिवाइड करता है, ठीक है। यह वृत्त अक्ष के साथ नहीं मिलता है, जैसा कि आप चित्र 3.2 में देख सकते हैं। पृथ्वी जो है अपने अक्ष पर एक चक्कर पूरा करने में लगभग 24 घंटे का समय लेती है, ये भी हमें पता है। और घूर्णन के समय काल को पृथ्वी का पृथ्वी दिन कहा जाता है, ठीक है। तो 24 घंटे लगते हैं उसको घूमने को, और इस प्रक्रिया को पृथ्वी का दिन कहा जाता है। यह पृथ्वी की दैनिक गति है, मतलब कि रोज़मर्रा का इसका ये काम है। जैसे कि आपका रोज़मर्रा का काम है स्कूल जाना, बहुत सारे बच्चे का आ, काम होता है प्रिपरेशन करना, सीटेट की प्रिपरेशन करना, तो ये जो है ये रोज़मर्रा का काम होता है, है ना।
चलिए आगे देखते हैं। अगर पृथ्वी जो है ना वो घूमना बंद कर दे तो क्या होगा? अगर पृथ्वी घूमे ही नहीं तो क्या होगा ये बताओ। देखो, तो अगर पृथ्वी घूमेगी ही नहीं तो सूर्य के तरफ वाले पृथ्वी के भाग में हमेशा क्या रहेगा? दिन होगा। मतलब जो पार्ट पृथ्वी का सूर्य की तरफ है वहाँ पे हमेशा दिन होगा, और जो पार्ट सूर्य से दूर है उस भाग में क्या हो गया? अंधेरा होगा, है ना। अब जो पार्ट सूर्य की तरफ है वहाँ पर क्या होगी? गर्मी ज़्यादा होगी, लगातार गर्मी पड़ेगी, दिन और रात गर्मी पड़ेगी। और जो पार्ट अंधेरे में है वहाँ पर ठंड पड़ेगी, है ना। तो ऐसी अवस्था में जीवन जो है वो बिल्कुल भी संभव नहीं होता है। ओके, पृथ्वी की जो दूसरी गति है जो सूर्य के चारों ओर कक्ष में होती है उसे हम परिक्रमण कहते हैं, है ना। और परिक्रमण करने में पृथ्वी को तीन सौ पैंसठ और वन बाई फोर डेज लगते हैं, है ना। तो पृथ्वी का कितना टाइम लगता है उसको? तीन सौ पैंसठ और वन बाई फोर डे में वो एक चक्कर पूरा करती है। तो नॉर्मली हम लोग कैलेंडर में क्या पढ़ते हैं? तीन सौ पैंसठ दिन ही पढ़ते हैं ना। ये वन बाई फोर को हम, अगर आप वन बाई देखो चौबीस को डिवाइड करोगे किससे? फोर से, तो कितना होगा? छः चौका चौबीस, है ना। तो छः घंटा होगा। तो पृथ्वी को छः घंटा एक्स्ट्रा लगता है, पर हम लोग कैलेंडर में ये छः घंटे को नहीं जोड़ते हैं, ठीक है। वो हम आगे पढ़ेंगे कि इस छः घंटे को कहाँ जोड़ते हैं। यहाँ पे डायग्राम दिया हुआ है, उसको हम बाद में देखेंगे। तो देखो आपको समझ में तो आ ही गया कि जो सिक्स आवर्स है वो हम नहीं जोड़ते हैं, है ना। अब देखो चार वर्षों में प्रत्येक वर्ष ये जो बचा हुआ छः होता है ना, मतलब चार वर्ष कंटिन्यू आपको इसको जोड़ना है, और चौथे वर्ष में ये कितना हो जाएगा? चौबीस हो जाएगा, है ना। तो इसी चौबीस को हम क्या करते हैं, फरवरी के महीने में उसको जोड़ दिया जाता है। इसलिए चौथे वर्ष में फरवरी माह जो होता है वो हमेशा अट्ठाईस के बदले उनतीस दिन का होता है, ठीक है। और उस साल पूरे जो डेज होंगे, जो पूरे दिन होंगे, वो तीन सौ छाछठ दिन होंगे। और उसी वर्ष को क्या कहा जाता है? लीप वर्ष कहा जाता है, ठीक है। अब पता लगाइए कि कौन सा कौन सा साल लीप वर्ष था। अभी दो हज़ार चौबीस चल रहा है, क्या ये लीप वर्ष है? तो यस, उस इस दिन फरवरी उनतीस दिन की थी। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अभी बहुत सारे बच्चे ना सब क्वेश्चन करते हैं कि मैम चार साल के बाद फेब्रुवरी ट्वेंटी नाइन का होना चाहिए ना, तो बिल्कुल भी नहीं, है ना। देखो तीन सौ पैंसठ दिन का होता है, तीन सौ पैंसठ दिन दिसंबर में ख़त्म हो जाते हैं। छः घंटा उसको एक्स्ट्रा कब लगता है? जनवरी में लगता है, है ना। जनवरी में छः घंटा लगता है। और फेब्रुवरी कब आएगा? एक महीने के बाद आता है ना, तो जनवरी में ही तो उसके डेज जो है छः घंटा वो पूरे हो जाते हैं, इसलिए उसको हम फेब्रुवरी में ऐड कर लेते हैं इजीली। ठीक है, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। चलिए आगे देखते हैं। इतना आपको समझ में आ गया ना। चित्र 3.3 से स्पष्ट है कि पृथ्वी जो है वो दीर्घवृत्ताकार पथ पर सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है, है ना। तो ये तो बात हमको पता ही है कि जो हमारी पृथ्वी है वो दीर्घवृत्ताकार, मतलब कि ऐसा ओवल शेप होता है, उसको दीर्घवृत्ताकार बोलते हैं। उसी में क्या करती है वो शेप में वो अपना राउंड लगाती रहती है। सारे जितने भी ग्रह हैं ना, सबका अपना एक क्या होता है, कक्ष होता है, मतलब सबका अपना एक ऑर्बिट होता है, और उसी एक रास्ते में ही उनको ऐसा सन का राउंड लगाना होता है, दूसरे के ऑर्बिट में वो लोग नहीं जा सकते, है ना। ध्यान दीजिए कि पृथ्वी जो है पूरे कक्ष में एक ही दिशा में झुकी हुई है, है ना। और ध्यान देने इस बात वाली ये है कि पृथ्वी हर जगह पे सेम ही तरह से झुकी हुई है। देखो यहाँ पे भी सेम है ना, बट जब सन की तरफ आता है ना तो डायरेक्शन जो है वो चेंज हो जाता है। देखो यहाँ पे भी ऐसी है, यहाँ पे भी ऐसी, यहाँ पे भी ऐसी और यहाँ पे भी ऐसी। बट जब सन की देखो यहाँ पर है तो नदर्न हेमिस्फीयर सन की तरफ है, तो नदर्न हेमिस्फीयर में क्या होता है, मतलब उत्तरी गोलार्ध में क्या होता है, समर सीजन होता है। बट अगर हम सेम पोजीशन को यहाँ पे लाके खड़ा कर देते हैं यहाँ पे, तो उत्तरी गोलार्ध जो है वो पीछे चला जाता है और दक्षिणी गोलार्ध जो है वो सूर्य की तरफ होता है। तो उस तर, उस टाइम पे दक्षिणी गोलार्ध में समर सीजन होता है और उत्तरी गोलार्ध में विंटर सीजन होता है। ठीक है, तो जो पृथ्वी का डायरेक्शन होता है ना वो सेम ही होता है। <clears throat> ठीक है, तो अगर हम बात करें तो जो पृथ्वी अपने ही प्लेस पे घूमती है, जो घूर्णन प्रक्रिया होती है उससे दिन और रात होते हैं, और जो परिक्रमा करती है, परिक्रमण जो करती है, इससे क्या होता है, सीज़न चेंज होता है, मौसमी बदलाव आते हैं। जैसे कि एक वर्ष को गर्मी, सर्दी, वसंत एवं शरद ऋतुओं में बांटा जाता है। ठीक है, चार ऋतुएं हमारे यहाँ पे, और ऋतुओं में परिवर्तन सूर्य के चारों और पृथ्वी की स्थिति के परिवर्तन के कारण होता है, है ना। तो पृथ्वी की जो स्थिति होती है उसके परिवर्तन के कारण ये सीज़न में बदलाव आते हैं। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल अब देखो जो पृथ्वी का डायरेक्शन है वो तो सेम ही है, है ना, इधर जैसे कि मैंने पहले बताया आपको, पर यहाँ से जब उठ के पृथ्वी यहाँ आ रही है ना, तो इसका जो पोजीशन है वो चेंज हो जा रहा है। तो इसके वजह से अलग-अलग गोलार्ध में अलग-अलग सीजन्स देखने को मिलते हैं। जब यहाँ पे रहेगी तब इक्वेटर पर डायरेक्ट सनलाइट आएगी, है ना, तो उस टाइम पे 23 सितंबर जो होता है सबसे बड़ा दिन माना गया है। उसको इक्विनॉक्स कहते हैं। दिन और रात क्या होते हैं उस दिन, बराबर होते हैं। वहीं जब 21 मार्च को हमारा सूरज यहाँ पे, मतलब जब पृथ्वी यहाँ पे आती है, तभी भी इक्वेटर पे इक्वल, मतलब कि दोनों पोल्स पे बराबर की लाइट जाती है सन की। ओके, तो इसको भी क्या कहते हैं, इक्विनॉक्स कहते हैं। हिंदी में क्या कहते हैं वो हम देख लेंगे नेक्स्ट क्लास में, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। कोई भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो, अ, नहीं पसंद आ रही है या कोई कमी नज़र आ रही है तो भी आप कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हैं, ताकि मैं अपने वीडियो में कुछ इम्प्रूवमेंट कर सकूँ। Okay, so thank you, thank you so much everyone. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Bye bye, take care.